तुरू उंच्छा जैन अपने घरवालों के साथ चिडिया घर की सेर को गया वहाँ उसने जराफा और जेबरा देखे थोड़ा आगे एक शेर का पिंजरा था जिसे जन्जीर से बंद किया गया था जैन फेर सिंग डर कर भागा और जमीन पर गिरा और इसके पाउं में जखम लग गया वापसी पर अबू ने सब को जेंगर और पीजा भी खिलाया आज हम जो हर्फ सीखेंगे वो जे है ये देखें ये जे है इसकी आवाज ज है मेरे साथ दोराएं मेरे साथ जे वाले अलफास पढ़ है जे से जैन जे से जराफा जे से जेबरा जे से जन्जीर जे से जमीन जे से जखम जे से जिंगर चूं हम वो अलफास सीखेंगे जिनके शुरू में जे आता है जमीन जबान जेबरा जैतून जन्जीर जमीन जमीन अर्थ को कहते है हमारी जमीन एक बड़ी सी बॉल की तरह है हम सब इस पर रहते हैं हमें अपनी जमीन को साफ सुद्रा रखना चाहिए और ज्यादा से ज्यादा पौदे लगाने चाहिए जबान ये हमारे जिसम का हिस्सा है इसे इंग्लिश में टंग कहते है इससे हमें खाने का जाइका महसूस होता है जैसे आइस क्रीम की मिठास अंगूर का खटापन करेले का करवा होना ये सब जाइका हमें जबान की वज़ा से महसूस होता है और जबान की वज़ा से ही हम बातें भी करते हैं जेब्रा जेब्रा देखने में घोडे जैसा होता है लेकिन इसके जिसम पर काली और सफेद लकीरे बनी होती है जैतून जैतून बेर की शकल का एक फल है ये दो रंगों में होता है हरा और जामनी इसे पीजा और सलाद में इस्तमाल किया जाता है जन्जीर ये लोहे की बनी होती है इसे एंगलिश में चीन भी कहते है ये बहुत मजबूत होती है चीजों को मजबूती से बांगने के लिए इससे इस्तमाल किया जाता है अब इन अलफाज को दुबारा दोहराएं जमीन जबान जबरा जैतून जन्जीर शाबाश बहुत खूब ये सब अलफाज जे से शुरू हो रहे है अब आप अपनी जाच करें इन तस्वीरों को गौर से देखें और बताएं कि इन में किन अलफाज के शुरू में जे लिखा है अनार, अंडा, जेबरा, पंखा, जैतून क्या अनार के शुरू में जे लिखा है? देखें और मुझे बताएं जी, अनार के शुरू में जे नहीं लिखा क्या जेबरा, जे से शुरू हो रहा है? देखें और मुझे बताएं शाबाश, जेबरा का लफ्ज जे से शुरू हो रहा है क्या अंडा, जे से शुरू हो रहा है? बिल्कुल दुरूस्ट अंडे में जे का इस्तमान नहीं हुआ अब आप इन तसावीर को देखें और जे से शुरू होने वाले अलफास की जाच करें शाबाश आपने बिल्कुल सही पहचाना जेबरा, जैटून ये अलफाज जे से शुरू हो रहे है लाइक, शेर और सबस्क्राइब